दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे क्लास 10th का अध्याय 3 दो चर वाले रैखिक समीकरण। इसके कुछ क्वेश्चन करते हैं, कुछ हमने कर लिए हैं, ऑब्जेक्टिव कर लिए हैं और इसके कुछ विलोपन प्रतिस्थापन वाले सॉल्यूशन कर लिए हैं। अब हमें सतवा करना है। सतवें में क्या लिखा है, दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी संख्या की 3 गुनी है, उसे जांच कीजिए। क्या बोला है, दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक दूसरी संख्या की 3 गुनी है। तो चलिए देखते हैं इसका सलूशन। क्या बोला है कि दो संख्या बोला है, तो हम लिखेंगे माना पहली संख्या x तथा दूसरी संख्या y y है। ठीक, हमने दो संख्या लिख लिया, वही बोला ही है कि पहली संख, दो संख्याओं का अंतर जो हमने लिख लिया एक्स वाई, तो हम लिखेंगे x minus y equal to छब्बीस बराबर छब्बीस। दो संख्या बोला है जो कि दो हमने लिख लिया है कि एक्स एक्स वाई, तो हमने x minus y equal to छब्बीस कर दिया। अंतर बोला है मतलब हमें घटाना लगाना, अंतर बोला इसीलिए हमने यहाँ माइनस किया है। ठीक, अंतर बोला है इसलिए, ठीक, माइनस एक्स माइनस वाई बराबर छब्बीस। ठीक, आगे देखते हैं, लिखा है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। एक संख्या मतलब जो एक संख्या है इसे हम समीकरण एक समझ सकते हैं। जो एक संख्या है मतलब x दूसरी संख्या की तीन गुनी है, मतलब x जो है उसे बोल रहा है कि x y से तीन गुना है, मतलब हमें x equal to three y करना है। क्या बोला है, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। वो बोल रहा है कि ये जो y है ये पहले से ही तीन गुनी है, इस संख्या से ये पहले से ही तीन गुनी है, इसीलिए हमने इसमें तीन वाई किया और ये सिर्फ ये x बस है और इसमें हमने इसीलिए थ्री वाई किया। ठीक, ये समीकरण दो हो गया। अब हम आगे लिखते हैं, आगे करते हैं, आगे लिखेंगे वाई का मान, मतलब जो x भरा है ना, x equal to three y मिला, तो हम लिख देंगे x का मान समीकरण एक में रखने पर, या फिर ऐसे ही बोल सकते हैं कि समीकरण दो का मान समीकरण एक में रखने पर, ये भी बोल सकते हैं। ठीक, अब हमारा समीकरण एक बन गया है, ये बन गया है x minus y equal to छब्बीस, x minus y equal to छब्बीस, ठीक, ये हुआ। और हमारे समीकरण दो में है, ये समीकरण दो में लिखा है x equal to three y, तो हमें एक्स में रख देना है थ्री बाई माइनस बाई बराबर छब्बीस, ये घट गया तो टू बाई इक्वल टू छब्बीस, ठीक, इतना हुआ। ये y equal to y equal to क्या होगा, छब्बीस बटे दो, जो कि दो एक कम दो, दो तिहाई छः, मतलब तेरह आया। क्या आया, एक्स बाई इक्वल टू तेरह। अब हमें जो ये बाई इक्वल टू तेरह मिला ना, अब हम इसका मान समीकरण दो में ही रख देते हैं। बाई का मान जो बाई इक्वल टू तेरह मिला तो लिखेंगे बाई का मान समीकरण दो में रखने पर, रखने पर, ठीक, दो में रखने पर दो हमें क्या मिला है, हम एक बार उसे देख लेते हैं। दो हमें मिला है, दो मिला है, ऊपर नहीं जा रहा, ये दो मिला है x equal to three y, हम लिख लेंगे x equal to three y, y में हमें थर्टीन मिला है, मतलब तेरह, तो तीन गुणे थर्टीन, तेरह दूनी छः, तेरह तिया उनतालीस, थर्टी नाइन, तेरह तिया उनतालीस आया, ठीक, उनतालीस, एक्स इक्वल टू उनतालीस, बाई इक्वल टू तेरह। बस हमें यही जांच करना है। हम जांच, इसका क्या बोला था, दो संख्याओं का अंतर छब्बीस है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, उन्हें जांच कीजिए। हम लिख सकते हैं कि एक संख्या हमारी थर्टी नाइन है और दूसरी तेरह है, थर्टीन। जांच, जांच भी हम कर लेते हैं, सही है कि नहीं, जांच, ठीक, जांच, जांच में हमारा समीकरण एक है ना, जो x minus y equal to twenty six, छब्बीस, इसी में एक्स वाई का मान रख देंगे। एक्स का मान आया है थर्टी नाइन, वाई का मान तेरह, मतलब थर्टी नाइन माइनस तेरह इक्वल टू छब्बीस। ये नौ में जब तीन जाएंगे तो क्या आएगा, छः, और तीन में जब एक गए दो, मतलब छब्बीस इक्वल टू छब्बीस है, मतलब ये हमारा सही है, ठीक। इस तरह से इसे हमें सॉल्यूशन करना है और ये हमारा हल हो गया, ठीक। यही हमारा क्वेश्चन था, ये हमने हल कर दिया, देख सकते हैं।
इसमें क्वेश्चन था दो संख्याओं का अंतर छब्बीस है, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी। दो संख्या बोला था इसीलिए हमने इसमें पहले मान लिया पहली संख्या एक्स दूसरी संख्या वाई, ठीक। फिर एक्स माइनस वाई बराबर छब्बीस कर दिया, जो कि बोला है दो संख्याओं का अंतर, मतलब जो हमने दो संख्या ली उसका अंतर करना है। तो एक्स माइनस वाई बराबर छब्बीस, समीकरण एक माना। समीकरण दो में क्या बोला, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी, मतलब जो एक ठो संख्या है वो तीन गुनी है, मतलब एक संख्या एक संख्या के तीन गुनी है, इसीलिए x equal to three y कर दिया। समीकरण दो ले लिए, एक्स का मान समीकरण एक में रखने दिया, या फिर यहाँ हम बोल सकते हैं समीकरण दो का मान समीकरण एक में रखने पर, क्योंकि एक्स बराबर थ्री वाई है तो हमने रख दिया एक में, ठीक। ये रख दिए three y equal to two y आया तो थर्टीन आया, y equal to thirteen, y का मान समीकरण दो में रखने, क्योंकि दो हमारा आसान है, x equal to three y है, वाई में रख देंगे तो आ जाएगा, इसीलिए रख दिए वाई का मान समीकरण दो में रख, x equal to three y, x y की जगह पे रख देते रहा तो थर्टी नाइन आ गया, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस होता है, y equal to thirteen x equal to उनतालीस, ठीक। फिर यहाँ जांच में हमने जांच भी कर लिया, हमें पेपर में हमें सिर्फ इतना ही लिखना है, ये जांच हमने कर लिया है अभी समझने के लिए, ठीक। ये हमारा जांच हुआ, ये एक्स माइनस वाई उसी में मान रख दिए, एक्स का एक्स में वाई का वाई में, तो जो कि यहाँ घट गया, इसीलिए यहाँ बाई में घट रहा है तो घट गया ना माइनस, इसलिए छब्बीस आया, ये हमारा सही हुआ। धन्यवाद।